नमस्कार दोस्तों मन्जू लटा चानल में आपका स्वागत है तो आज हैं बिहार का बहुत ही फेमस दलपूरी बताने जा रहा है तो यह बिहार में बहुत ही फेमस है पर्ब दिवहार में तो इसे बनाना ही बनाना है और शादी प्याह में भी यह बनाया जाता है जो बिहार से होंगे उनको पता होगा तो यह पूरी जो है यह दल पूरी खीर के साथ बहुत ही फिमस है लेकिन हम यहाँ सबजी के साथ सर्व कर रहे हैं तो बहुत ही इजी है इसे बनाना तो चलिए शुरू करते हैं दल पूरी बनाना तो यहां हम चना दाल लेंगे जितना इसे हम ग्राइंड कर लेंगे तो सारा पानी हमारा निकल चुका है हम इसे पेस में तो सारा हमारा पिसा चुका है देख सकते हैं अब हम इसका मसाला तयार करेंगे तो यहां हम जीरा घुलकी धन्या और लाल मिर्च कराही में हलका सा भूने हुए हैं इससे बहुत ही अच्छा टेष्ट आता है तो यहां हम कूट करके मसाला तयार करेंगे बहुत ही amazing टेष्ट आता है अब यहाँ पीशा हुआ भी मसाला डाल सकते हैं लेकिन पारंपड़िक तरीके से इस दलपुरी को बना रहा हैं तो मसाला ह फोटा चुका है इसे हम प्लेट में रखेंगे और ऐसन ईद्रक को भी हम कूठ लेंगे जो ऐसन अद्रक नहीं खाते हैं वह यहां पे नटाले आले आक्चली पर तेवहार में ऍन्लक거야 गलाता है यहां हम चाट मसाला डाल रहा है चटपटा बनाने के लिए और काला नमग बर्प दिवहार में ये सब बिल्कुल भी नहीं पड़ता है फिर भी बहुत ही टेश्टी बनता है अब सभी को हमें हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेना है अब हम आटा गूतेंगे तो आटी में हम मोयन के लिए यहां घी डाल रहा है आप यहां तेल डाल करके भी कर सकते हैं तो मोयन डाल के अच्छे से आटी को मसलना है मसलने के बाद पानी डाल करके हमें आटी को गूत लेना है यहां बहुत गड़ा आंटा ने गूथना है जैसा गोती के लिए आंटा गूथा जाता है वैसा ही मतलब आंटा हमें गूथना है आंटा हमारा गूथा चुका है अब उपर से थोड़ा सा तेल लगा करके या फिर घी जो भी आप लगाना चाहते हैं लगा करके इस तरह से ठक करके कुछ देर का हम रेष्ट देंगे जैसे आटा जो है अच्छे से से सेट हो जाए अब 10-15 मिनट के रेष्ट के बाद हम यहां आटी में से इस तरह से एक लोई लेंगे अब इसे हमें सेप देना है अब दाल वाले मिश्रन को इसमें भरेंगे एक से दो चमच हमें इतना ही भरना है कि यह पेलते समय फोटे ना अब यहां ध्यान से देखिएगा इस तरह से बंद करेंगे और जो एक्स्ट्रा आटा इस तरह से बच रहा है इसे हम साइड में निकाल देंगे अब हलकी हाथों से इसे हमें बेल लेना है तो हमारा बिला चुका है अब हम तेल कर्म करेंगे और इसमें पूरी को डालेंगे फ्लेम यहां मीडियम टू हाई रहेगा इस तरह से दबाते हुए पूरी को उलटते पलटते हुए हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है तब देख सकते हैं कुबारे के तरह यह पूरी फुला है इसी तरह से हम सभी पूरियों को तल लेंगे तो अब बनाईए खाईए और अपने फैमली के साथ इंज्वाइ कीजिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में